नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ विशाल हैं सोनीपत से, क्रूड के ऊपर इनका सवाल है, पूछिए विशाल।
हाँ जी सर, आपको और आपके मेहमानों को नमस्कार सर।
जी आपको भी नमस्कार, सवाल पूछिए।
जी सर, मैंने 5 लॉट crude oil Sell किया हुआ है 2770 पे।
2770 पे आपने 5 लॉट Sell किया है। अजय केडिया, क्या करना चाहिए इनको? क्या गिरावट कुछ और बढ़ सकती है, इनको रुकना चाहिए?
देखिए, टेक्निकली यस गिर सकता है। जिस ढंग से हमने करीबन मोटा मोटी 10% से ज़्यादा की तेज़ी देख ली पिछले 4 सेशन में, तो टेक्निकली ज़रूर दिखाई रहा है, बट फंडामेंटल अभी भी मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा इंट्राडे में ज़्यादा वीक है। तो 2720 तक का लेवल मिलता तो बेटर वहाँ से एग्जिट कर लीजिए। जब तक 2670 का लेवल नहीं तोड़ता MCX में तब तक ट्रेंड थोड़ा पॉजिटिव रहेगा। मैं जैसे पहले भी कहा था कॉशियस रहिए क्योंकि ओपेक का मीट है संडे को, तो मार्केट वॉलेटाइल ज़्यादा रह सकता है।
ओके, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ बंसी लाल हैं यूपी से, मेंथा पर सवाल पूछना चाहते हैं, पूछिए।
हेलो।
जी पूछें।
हाँ नमस्ते सर।
नमस्ते, पूछिए।
सर ये मेंथा में काफ़ी दिनों से, कई महीनों से सर बहुत उतार चढ़ाव है और बहुत मंदी है सर। मेरे पास 1100 के जो है फिजिकल में खरीदे हुए हैं 2 कुंटल।
ठीक है।
सर क्या भाव आने वाले महीनों में आएगा और सर इस महीने में कहाँ तक जा सकता है, नीचे या ऊपर?
ठीक है, ठीक है, हमारे एक्सपर्ट आपको बताएंगे पूरा आउटलुक। अजय केडिया, एक तो अप्रैल महीने का यानी इस महीने का और फिर शॉर्ट टू मीडियम टर्म का आपका आउटलुक मेंथा के ऊपर क्या है?
मुझे देखा जाए तो काफ़ी डिसअपॉइंटेड कमोडिटी रही है पिछले 6 महीने में। हमारे भी एक्सपेक्टेशन था कि 1100 1150 का लेवल ये सीज़न स्टार्ट होने से पहले आना चाहिए, बट टाइमिंग जिस ढंग से हम देख रहे हैं डिमांड नहीं बन पा रही है, साथ में वॉल्यूम्स काफ़ी कम थे, बट पिछले 2 दिन से हमने वॉल्यूम्स अच्छे होते हुए देखा है। अगर अप्रैल मंथ में 856 के ऊपर ट्रेड करता तो मुझे लगता है कि अप्रैल एंड से लेकर मई फर्स्ट वीक तक इनको 920 940 का रेंज मिल जाएगा। बाकी लॉन्ग टर्म अभी भी मार्केट थोड़ा डाइजी है क्योंकि वॉल्यूम्स बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे, खाली लास्ट 2 दिन को छोड़कर।
ठीक है, अब अगले कॉलर हमारे साथ गजेंद्र हैं अजमेर से और इनका सवाल चांदी के ऊपर है। गजेंद्र पूछिए। गजेंद्र आप सुन पा रहे हैं? लगता है इनसे हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं अब Natural gas की। यहाँ पर अच्छा खासा एक्शन देखने को मिल रहा है Natural gas के ऊपर। जयप्रकाश गुप्ता, इंट्राडे के लिए आपकी कॉल क्या होगी? 3% ऊपर है काउंटर, क्या 1 से 2% तेजी की उम्मीद आप और कर रहे हैं इंट्राडे में?
नहीं, देखिए $2 के आसपास ऑलरेडी प्राइस है, तो मौजूदा लेवल्स पे तो मैं फ्रेश बाइंग की सलाह नहीं दूंगा। हाँ, ज़रूर वेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर इंटरनेशनल मार्केट्स में देखें तो 1.88 से $2 का एक दायरा बना हुआ है, तो घरेलू मार्केट में 129 130 एक अच्छा लेवल है री एंटर करने के लिए। 126 का स्टॉप लॉस रखें और फिर से टारगेट 136-37 का एक्सपेक्ट किया जा सकता है।
ओके, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ सुबोध हैं देहरादून से, चीनी के ऊपर सवाल पूछना चाहते हैं, पूछिए सुबोध।
आप सुन पा रहे हैं? लगता है इन तक आवाज़ नहीं पहुंच पा रही है। आप हमारे साथ गजेंद्र जुड़े हैं अजमेर से। गजेंद्र पूछिए,
सर चांदी ये 35,000 कब तक हो जाएगी?
35,000 का भाव चांदी में कब तक देखने को मिल सकता है? जयप्रकाश, क्या आउटलुक है आपका चांदी के ऊपर?
देखिए, शॉर्ट टर्म में 35,000 थोड़ा सा टफ नज़र आ रहा है। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है, बट मैं बहुत ज़्यादा डीप करेक्शन नहीं देख रहा हूँ। यहाँ पे कोई भी करेक्शन मिले उसको बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह ही यूज़ करें। अगर महीने भर का व्यू रखें तो 35,000 मुझे थोड़ा सा टफ नज़र आ रहा है अभी।
सुबोध हमारे साथ फिर जुड़े हैं देहरादून से और चीनी के ऊपर सवाल पूछना चाहते हैं। पूछिए सुबोध।
सर चीनी का बताएं मेरे को।
चीनी का आउटलुक आप जानना चाहते हैं, काफी दाम बढ़ चुके हैं पिछले कुछ महीनों में। अजय केडिया, क्या यहां से भी अपसाइड पोटेंशियल आपको इस काउंटर में दिख रहा है?
मुझे अगर चीनी की बात करें तो इंटरनेशनल में मार्केट करेक्ट करना चालू हो चुका है। मुझे लगता है कि इंटरनेशनल फैक्टर्स को देखा जाए तो काफ़ी मंदी आ सकती है वापस चीनी में, बट डोमेस्टिक में हमने देखा है जैसे महाराष्ट्र और कर्नाटका बेल्ट में सूखा है, उसी की वजह से प्रोडक्शन में थोड़ा ड्रॉट आ सकता है, वही प्राइजेस को सपोर्ट मिल रहा है। अपसाइड मुझे लिमिटेड लग रहा है, 3480 पे इंटरडे के लिहाज से भेजिए, नीचे में 3420, बट मैक्सिमम अपसाइड 3550 के ऊपर सस्टेन नहीं करना चाहिए।
और आगे बढ़ते हैं, अगले कॉलर हमारे साथ पंकज हैं महाराष्ट्र से, चने के ऊपर इनका सवाल है। पूछिए पंकज। टीवी का वॉल्यूम कम करिए फिर सवाल पूछिए प्लीज।
हाँ, तो चने में क्या आउटलुक रहेगा?
चने का आउटलुक आप जानना चाहते हैं। आज इस काउंटर में जोरदार तेजी आई है, चौंकाने वाली तेजी आज आई है चने में और 4% ऊपर मार्केट करीब बंद हुआ है। दिलचस्प ये है कि आज से ही चने पर स्पेशल और अतिरिक्त मार्जिन लागू हुआ है 5% का एक्स्ट्रा, और उसके बाद भी कीमतों में तेजी आई है। मानसून की अच्छी खबरों का भी इम्पैक्ट इस काउंटर पर नहीं दिखा है। अजय केडिया, पहला सवाल तो ये कि चने में ये जोरदार तेजी क्यों है जबकि मानसून की खबरें अच्छी आई हैं, मार्जिन यहाँ पर लगाया गया है, और दूसरा ये कि ये तेजी कितनी टिकाऊ है?
मुझे लगता है टिकाऊ काफ़ी अच्छी है। जिस ढंग से हमने भी हमारा व्यू रखा था 4200 से कि मार्केट में वापस 5100-5200 का लेवल दिखा सकता है। फंडामेंटल राइट now अभी भी काफ़ी सप्लाई साइड काफ़ी क्रंच है, उसकी वजह से प्राइजेस में तेजी है। नो डाउट हमारे लिए भी ये सरप्राइज है। कल जो मार्जिन की अपडेट आए थे उसके बाद एक बार तो 5000 के नीचे प्राइजेस ड्रॉप कर गए थे, बट मुझे लगता है मानसून का जो इम्पैक्ट है वो आने वाले टाइम में आने वाला है। राइट now जो मार्केट में क्रंचेस है उसी से प्राइजेस में जंप है। टेक्निकली मार्केट ओवरबॉट में है और मार्जिन की जो स्टोरी है उसकी वजह से मुझे लगता है करेक्शन ड्यू जरूर है, बट फंडामेंटल है प्राइजेस को 3500, 5350, 5400 तक के लेवल दिखा सकती है।
ठीक है, ठीक है। अगले कॉलर हमारे साथ मुनीषा हैं बड़ौदा से, जिंक और सिल्वर पर इनका सवाल है। पूछिए मुनीषा।
हाँ, मैंने जिंक Sell किया है 120 पे और चांदी 38,000 पे Buy किया है, तो मैं क्या करूँ?
38,000 पर आपकी चांदी में बाइंग है और 120 के स्तर पर जिंक में Sell है। जयप्रकाश, इन दोनों काउंटर पर आपका आउटलुक क्या है, इनको क्या करना चाहिए आप?
देखिए, जिंक में अगर आपके रेट के इर्द गिर्द भी मिले तो मेरे ख्याल से आप लॉस बुक कर लीजिए या कॉस्ट टू कॉस्ट आए तो, क्योंकि यहाँ पे जिस हिसाब से रुझान है बेस मेटल्स में, हो सकता है यहाँ तेज़ी और बढ़ सकता है। दूसरी तरफ जहाँ तक चांदी की बात है, अगर आपने बाई पोजीशन पे अगर आप हैं तो 37,600 का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस ज़रूर रखिए पोजीशन पे और 38,500 के आसपास आप एग्जिट ले लीजिए।
ठीक है।